मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री ने नीमच में किसानों का ब्याज माफ करने की योजना बनाई। किसानों को लाब होगा क्योंकि योजना के तहट 10 करोड रुपए से अधिक का ब्याज माफ किया जाएगा। नहीं लोटाया और नतीजा यह हुआ की वे डिफाल्टर हो गए सहकारी समितियों ने उन्हें खाद और बीज देना बंद कर दिया। परिहार के अनुसार किसानों के मुद्दों को हल करने के लिए मुख्यमंत्री शिवराज सिन्ह चौहान ने किसानों के हितों को माफ करने पर सहमती व्यक्त की है। योजना के अनुसार जिन किसानों पर मूलधन और ब्याज में 2 लाख रुपए से अधिक का बकाया है। उन्हें इस योजना से लाभ होगा। किसानों को 30 नवंबर तक आवेदन जमा करना होगा। राज्य के 4 दशमलव 4 लाख से अधिक किसानों ने इस योजना में भाग लिया। वर्तमान में योजना से 11 दशमलव 1 नौ लाख किसान अपात रहें। वे मूल रूप से 3,356 करोड रुपए और ग्याज में 2,123 करोड रुपए का भुगतान करना जारी रखेंगे। दोनों को कार्यक्रम के तहट माफ कर दिया जाएगा।